हेलो यूट्यूब दिस अदर्श और वाचिंग बिजनेस स्किल विट आदर्श सिंग तो आज का हमारा टॉपिक यह है वाट इज एंट्रुपर्निर्शिप एंट्रुपर्निर्शिप क्या है छोटे बिजनेस और स्टार्ट अप जो इन्वार्मेंट के लिए बहुत किया है वह आगे तक राइस करे और काम करें कि जब तक आपकी अच्छी टीम नहीं होगी आपके साथ अच्छी लोग नहीं होंगे तब तक आपने जो स्टार्ट अब आईडिय क्रेट किया है वह आगे नहीं ब earthly सकता एं इसलिए आप अपने एंपलोई के साथ मिलके जहां honor अपने सारे matters को solve करते हैं और अपनी चीजों को आगे लेके बढ़ते हैं उसे ही कहते हैं हम लोग entrepreneurship क्योंकि entrepreneurship जो तक अपने startup के लिए कोई risk नहीं लेता तब तक उनका startup एक startup successful startup का culture startup का culture ऐसा होता है जहां पे employee, honor जितने भी लोग हैं वो अच्छे तरीके सब मिलके साथ में चलते हैं अपने company अपने startup को grow करने के लिए सब लोग मिलके help करते हैं एक दूसरे का जहां पर छोटा मोटा काम हो या फिर बड़ा काम हो सब लोग साथ मिलके अपने startup को चाहते हैं कि हम आगे लेकिक जाए जहां कि अपने company का अपने startup का तरक्की हो और खराब नहों विकास उसको उन चाहा वो startup चाहते हैं जिसे आगे तक लिए जाना future में जितना भी जब तक वो मिलके team की तरके से काम नहीं करेंगे अपने startup के लिए तब तक उनका startup बहुत अच्छा और बिल्कुल fix startup अच्छा startup नहीं बन जाता market में अब point number one creating a product idea creating a product idea यह होता है जब तक आप अपने product के वारे में अपने पास सोचते नहीं है जो की market में आपको launch करना है because startup के साथ एक आपके पास एक creative product idea भी होना चाहिए जो की public को उस creative product का आइडिया जब तक आपस नहीं हो तक आप दे नहीं पाएंगे क्यों होना के चाहिए हो आइडिया जब तक आइडिया सोचेंगे नहीं कूंस आइडिया कैसा आइडिया है तो तो आप पुबली को क्या देंगे वो एक आईडिया आपको create करना होगा जिसकी service आप लोग जिसकी service हम देना चाहते हैं अब हम आपको बताएंगे second point second point hiring your first employee hiring your first employee यह है कि आप अपने startup company के लिए employees कहां सिलाते हैं employees means जैसे कि आप अभी startup launch किये हैं तो अपने startup इतना इतना खर्षाप पैसे amount कर नहीं सकते हैं तो आपको जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था आप interns हायर करें interns कैसे social media sites पर जाईए वहां पर अपने groups पे add डालिए मुझे intern say because क्या है कि interns जो है कम rate में सस्ते पैसे में आपको easily provide हो जाते हैं और experience वाले के पास जाएंगे आप तो बहुत ज्यादा बड़ा amount लेंगे और आपके company में जाद दिन काम भी नहीं करेंगे वह amount लेके चले जाएंगे और interns क्या होते हैं छोटे पैसे में बहुत महनत के साथ और लगन से आपके साथ जुड़ के वह आगे future के लिए काम करते हैं वह अगर कहीं और बाहर जाएंगे तो आप उन्हें एक इंटर्ण सर्टिफिकर्ट देंगे जिसके सहारे वह किसी और company में apply करेंगे तो उनका job easily मिल जाएगा क्योंकि वह वहाँ पर experience देंगे अपना क्योंकि मैंने पीछे इसा काम किया है ठीक है अब third point आपको बताता हू कि मैंने अपने एक start-up service market में launch किया है प्लीज उससे आप connect होई तो connect कैसे होंगे जब तक आप marketing उसका नहीं करें marketing मिंस क्या अपने इस्टार्ट अप के लिए digital marketing करें इस्ट्राइब मतलब कि आप किसी भी social media sites पर जाएंगे तो वहाँ पे digital marketing करने से यह होता है कि आप जाते आप मार्केट में ले सकते हैं यह और दूसरा यह है कि आप पैंप्लेट्स बनवाइए मॉल तुमॉल जाए मॉल में जाके आप दो तीन लड़के रख लीजिए उसके उनको वो लें कि यह यह पैंप्लेट्स आप डिस्ट्रिब्यूट करते चलो तो फिर क्या होता है कि इ क्या तो कम्युनूट्टी वह हता है जहां पे मार्केट में रखा जाता Astra तरव से हर startup की लोग आते हैं जोने अपना एक startup eyebrows किया है सब्सक्राइब हर startup की लोग बैठ के बात करते हैं अपने startup के बारे में कि आपकर startup कैसा है आपका startup कौन सा service दे रहा है आपके startup का USP किया है और ब्रोज सर्विस दे रहा है तो इससे क्या होता है, meetup में हर चीजे खुल के आती है तो ये था आज का हमारा वीडियो अब मैं आपको next episode मताऊंगा और सारी जानकारी दूँगा और क्या के अपने startup के लिए और कैसे किसे business कौन कुछ से business करना चाहिए तो this is others and you are watching business skill with Adhra Singh signing off